प्रभू की अरादना करेंगे जो सर्वशक्तिमान है जो जयालू है और जो ग्रिपालू है डिली ब्रेट में आजके एक वफिर हम आप सभी का स्वागत करते हैं आईए अपने स्वारों को चुकाए अपने आखों को बंद करें और आड़मिक प्रातना हम करेंगे अनुग्रेकारी देलुस्वर की पिता विलम से क्रोथ करने वाले आती करूना मैं परमेश्वर तुरे समुख स्वारों को चुकाए आते हैं तुझे हे अपा हे पिता कहके हम तुसे परातना करते हैं तेरी दया और तेरी कृपा को चाहते है हमारे उपर परमेश्वर तु हमारा परमेश्वर जिसने हमें सुरिजा है ओ हमारे हर एक शरीर के भागों के उपर हमारी इंद्रियों के उपर तेरे नियंतरन को चाहते है प्रभू जब इस से में हम तुझे अरादना चड़ाना चाहते हैं तेरी दया को चाहते हैं प्रभुची तू हमाई जीवनों में काम कर प्रभुची तेरी सामर्थ हमाई जीवन में कारे करें प्रभुची तुसे प्रातना करता हूं पिता परमेश्वी अपने हाथ की नीचे हमें बनाएं रखे प्रभुजी और हमाया दोना चड़ाई जाने वाली अरादना इस्तूती तुझे ग्रहन योग की हो हमसे बाद चीत करें प्रादना प्रभु येश्यु के नाम से मांगते हैं आमें हललुया आये मिल के प्रभु के नाम को अरादना देंगे जो सर्वशक्ति मांग जो दयालू और जो करिपालू है उसके संबो काएं और इसको अरादना दें सेनाओं का यहुवा हमारे संग संग है याकुप का परवेश्वर हमारा उचागर है तेनाओं का यहोवा हमारे संग संग है क्या अधुप्रा पमेश हमारा उचा गरे है और जिसने आताख बनाया जिसने पित्वी बनाई वो सर्चक्ति माना नहूँ है वो यहोवा हमारे संग संग है वो संग शक्ति मान प्रभू है वो यहो वा हमारे संग संग है सेनाओं का यहो वा हमारे संग संग है या कुप का फरमेशर हमारा उचा गड़ है समुंतर को जुसने दो भागा जंगल में से मार को निकाला समुंतर को जुसने दो भागा जंगल में से मार को निकाला जो वाईदे को करता है पूरा वो यहो वा हमारे संग संग है सेनाओं का यहो वा हमारे संग संग है या कुप का परमेशर हमारा उचा गड़ है सेनाओं का यहो वा हमारे संग संग है या कुप का परमेशर हमारा उचागल है लाजर को जिसने जिलाया जग कई को जिसने बचाया गये जिसके लिए सब संग हो वो यहो वा हमारे संग संग है जिसके लिए सब संग हो वो यहो वा हमारे संग संग है सेनाओं का यहो वा हमारे संग संग है जिसके लिए संग का परमेशर हमारा उचागल है आरा दुना करे आरा दुना उपकारों को उसके याद करे हातों को उठा के धन्यवाद करे उचे सरों में उसकी सूती करे आरा दुना करे आरा दुना उपकारों को उसके याद करे हातों को उठा के धन्यवाद करे उचे सरों में उसकी सूती करे हालेल्या आरेल्या बा-दुना गारा दुना करे अ हालेल्या झांगल्या ऒbang mega उता करे आरा दनेवारो येश्यु तो राजाओं के राजा तेरिया राजना ओवे प्रभु यहुआ तू मान है तू महान है तू महान है तू महान है तेरे आसन के पास आप ग्रेपा मिलती रहे तिरे जर्नों के पास बैती शांना ओवे राजाओं तू महान है तू मुल्छा वे तक दू कुछ ऑख वए तू में है तू में हुआ तू महान है तू महान है स्वांती मिलती है, तिरे मंदिर में मैं आ, तू मिलता है, तिरे आसन के पास आ, कृपा मिलती है, स्वांती मिलती है, तिरे मंदिर में मैं आ, तू मिलता है, तू ही है, यहो आशालो, प्रभु मेरी शान्ति, जो मेरे मन में आए, मसीहा को जान कर, तू ही है, यहो आशालो, प्रभु मेरे करीब है, वादा किया है मुझ से, तेरे सात्र उस्दा, तिरे आसन के पास, रिपा मिलती है, तिरे चैनों के पास बैठ, शान्ती मिलती है, तिरे मंदिर में मैं आ, तू मिलता है, तिरे है को जो, प्यार मिलता है, तिरे हाथों को मैं खास, साहरा मिलता है, तिरे आँखों में मैं देखो, तु है, तू ही है, या रो आ रो ही, प्रभु मेरा चेवा, हरी चाराई में चलाता, सुखदाई जल पिलाता, तू ही है यहों वाईी रे, रबु जो मुझे देता है, जरुरत को पून करता, मही मा के दन से, तिरे आसन के पास, तिरे आसन के पास, तिरे पास मिलती है, तिरे मंदर में मैं आहूं, तू मिलता है, तिरे मंदर में आहूं, तू मिलता है, तिरे मंदर में आहूं, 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 प्रभु की वचन को प्रभु की दास के दोने से लिए प्रेज दो लौड मैं आशा करता हूं कि पमेश्व हम सभी की प्रात्ना को सुन रहा है और इस समय में जबकि महामारी फैली हुई है हम सब लोग लगातार पमेश्व की स्थूतिय और अरादना कर रहे हैं और जो मेरा आज का वचन है वह स्थूतिय और अरादना के ही विशे पर है आई हम लोग निकालेंगे भजन सहिता उसका एक सट अध्या और उसका आठपद वह पर इस प्रकार से लिखा हुआ है मैं सरवदा तेरे नाम का भजन गागा कर अपनी मनते हर तिन पूरी क्या करूंगा वहां लिखा हुआ है मैं हर समय हर समय जो है भजन गागा करके हर दिन अपनी मनते पूरा किया करूंगा पमेश्व के स्थूति करना बहुत ही महतपूर है परमेश्य चाहता है कि हम हर समय, हर दिन, हर प्रस्तिती में, हमारे जीवन के हर पल में हम उसकी स्थूति और राद ना करें हम लोग देखेंगे भजन सहीता चौती सध्या उसका पहला पद वहां पे इस प्रकार से लिखा हुआ है मैं हर समय यहुआ को धन्य कहा करूँगा उसकी स्थूति निरंतर मेरे मुख से होती रहेगी वहां परमेश्य कवचन कहता है मैं हर समय यहुआ को धन्य कहा करूँगा और उसकी स्थूति निरंतर मेरे मुख से निकलती रहेगी एक विश्वासी का करतव यह है कि वह हर समय हर परिस्ति में किसी भी चीज में चाहिए वह कुछ भी वह बात क्यों ना हो हर बात में परमेश्य यह वह की स्तूति और और अरादना करते रहें जैसे दाउट जो है वह परमेश्य की स्तूति और अरादना करते रहें और इसलिए अरादना और स्तूति का वाता वरान बनाए रखना बहुत जरूरी है प्रियों ऐसा क्यों है कि हमें स्तूति और अरादना करते रहना है इसका कारण ये है जब हम स्तूति और अरादना करते हैं तो हम उस महान परमेश्वर के लिए एक सिहासन का निर्मान करते हैं स्तुतीर्की सिहासन करें और मे innovation हमारे स्तुतिर के बलीदान को ग्रहन करता है और इसलिए बहेंत्रपूर्ण हो जाता है कि हम स्तुतीग और अराधना करते रहें अपने परिवार के साथ अपने वैक्तिगत जीवन में हम उसका उसकी अराधना करते हैं उसको महिंम दिते रहें फिल्वीपियों उसकर चौनते अध्याय और उसके चौनते पद्र में इस प्रकार से लिखा हुआ है प्रभु में सदा आनन्दृ रहो मैं फिर कहता हूँ आननदी रहो हमारा आनंद बहुत सी बार लोक सोचते हैं हमारा आनंद दुनिया की चीज़ों में होगा परेंट प्रियों हमारा आनंद जो है वाप्रभु में हैं और इसीलिए पॉल उससे बात को फिलिपियोगे करिस्या को याद दिला रहना और आज हम सभी के लिए भी याद करने के लिए है और हमें ऐसा करना भी है कि हमारा आनन्द हमें प्रभू में ढूनना है और हर समय आनन्दित रहना है भजन सहिता उसका 113 अधिया उसका 133 बात को याद दिलाता है उद्याचल से लेकर उदियाचल से लेकर के अस्ताचल तक यहुआ का नाम इस्तूती के योगे है हाँ यहुआ का नाम इस्तूती के योगे एक नाम जो सब नामों में स्रिस्ट है एक नाम जो सब नामों में महान है एक नाम जो सब नामों में योगे है सुनाम है वह नाम जो है परमेश्य यहुआ का नाम है इसलिए आपको और मुझको हर बात में, हर समय चाहे कोई भी परिस्थिति के ओना हो उसके नाम की महिमा करते रहना है उसके नाम की सुत्य करते रहना है उसके नाम को आदर देते रहना है इफिश्यो की पत्रि उसका 5 वा द्याय उसके 20 पत्र में इस प्रकार से लिखा हुआ है सदा सब बातों के लिए हमारे प्रवू येश्यु मस्थी के नाम से पर्मेश्यर पिता का धनिवात करते रहो सदा सब बातों में वहां यह नहीं कर रहा है एक दो बातों में जब घर में सब कुछ अच्छा चल रहा है जब हमारे आसपास सब कुछ अच्छा चल रहा है जब परिवार बिलकुल ठीक ठाक है उस समय ही नहीं परन्तु सदा सब बातों में इफिश्यो की कलिस्या को पॉलूस जो है उत्साहित क के लिए हमारे प्रभु ये शुमसी के नाम से पंपेश्व पिता का धनेवाद करते रहो हर एक विश्वासी यदि आप कहते हैं मैं विश्वासी हूं मैं शुमसी के पीछे चलने वाला हूं मैं शुमसी का चेला हूं मैं शुमसी का अन्याई हूं मैं शुमसी पर विश्वास करने वाला हूँ मैं कलिस्या जाने वाला हूँ तो ये आपके और मेरे लिए है ये आपको और मुझको कहना सदा सब बातों के लिए तो हमारे चिएन में चाहे कोई भी परस्ति क्यों ना हो हमें उस बात में भी पमेश्य यहुआ का धनेवाद करते रहना है पमेश्व चाहता है हम हमेशा जो है स्तूती धन्यवाद और अरादना का बलिदान उसे चढ़ाते रहें एक विश्वासी को जरूरी है कि वह सदा सब बातों के लिए पमेश्व यहवा का धन्यवाद करें और स्तूती अरादना का धन्यवाद का बलिदान चढ़ाता रहे पमेश्वर आपसे और मुझसे मांग करता है कि हम इन बलिदानों को चड़ाएं पर कब सदा सब बातों के लिए हर परस्तिती में हर चुनों तो के मद्धि हमारे अच्छे समय में भी और हमारे बुरे समय में भी जब सब कुछ ठीक ठाक है और जब सब कुछ ठीक ठाक नहीं है उस समय में भी आपको और मुझको पमेश्व यहवा को धन्यवाद का बलिदान चड़ाना है मिरे प्रियों यह जो है आप्शनल नहीं है कर सके तो खर लो ऐसा नहीं है यह कोई मद्ध चुनाओ का बात चुनाओ की बात नहीं है परन्तु यह जरूरी है कि हम सदा सब बातों में उस पमेश्व यहवा को धन्यवाद का बलिदान चड़ाते रहें और इसलिए खास तोर से दो बाते मैं आज आप लोग के सामने रखना चाहता हूं जहावे पमेश्व चाहता है कि हम उससे बलिद बलिदान चड़ाएं एक है शारिक तोर पर इसको हम लोग पढ़ते हैं रोमियो उसके बारवय अध्या उसके पहले पद में इसलिए हे भाईयों मैं तुमसे परमिश्व की दया इसमन दिलाकर विंति करता हूं कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमिश्व को भाव तो आप बलिदान करके चड़ाओ यहां पर पालूस जो है रोमियो की कलिस्या को उत्साहित कर रहा है और उनसे निवेदन कर रहा है और वह चाता है कि रोमियो की कलिस्या इस बात को जान ले कि रोमियो की विश्वास इस बात को जान ले कि उन्हें अब एक बलिदान को चड़ाना है अपनी दे को एक बलिदान के रूप में चड़ाना है और वह बलिदान है जीवित पवित्र और भावता परमेश्वा मांग करता है हमसे कि हम उसे जीवित पवित्र और परमेश्य को भावत हुआ बलिदान करके चड़ाओं यस मेरे प्रियों परमेश्य बलिदान की मांग कर रहा है और यह बलिदान जो है शारिक है और यह शारिक बलिदान में वो चाता है जीवेट पवित्र और भावता हुआ बलिदान हो जो उससे फसंद आता है ऐसा बलिदान पहला कुरुंतियों उसके छटवे अध्याय और उसकी 19 पद में हम लोगों को देखने को मिलता है क्या तुम नहीं जानते कि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा देह पवित्रात्मा का मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है और पवित्रात्मा हमें बसा हुआ है और तुम तुम्हें परमेश्य के और से मिला है और वहा हमें परमेश्य की और से पवित्रात्मा हमें परमेश्य के और से मिला हुआ है हमें दाम दे करके मूल लिया गया है पहला करुंतियों उसका तीसरा अध्याव उसका सोला पर भी कहता है क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा शरीर पर मेश्यो की आत्मा का मंदिर है मेरे प्रियों इसलिए जरूरी है कि हम इस दे के दोरा शारीर रूप से बलिदान चड़ा करके इसका ये अर्थ नहीं है कि हम अपने को खाट ले कहीं जा करके अपने गले को खाट ले और अपने आपका बलिदान करते नहीं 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 परन्तु वे बातें जो हमें शारिक रूप से परमेश्वर से धूर रखती हैं वे बातें जो हमें जो है वे फांप जो हमें परमेश्वर से शारिक रूप से अलगाओं में लेकर जाती हैं ऐसी बातों को हमें बलिदान दरके चड़ाना है और यह बहुत ही महतपूर है इबरानी उसका तेरवा अध्यावा उसका पंदरा पादिस प्रकावर से कहता है इसलिए हम उसके दौरा इस्तूती रूफी बलिदान अर्थात उन होटों का फल जो उसके नाम का अंगिकार करते हैं परमेशर के लिए सर्वदा चड़ाय करें यहां पर लिखा हुआ बिलकुछ साब तोर से इसलिए हम लोग इस्तूती रूपी बलिदान अर्थात हमारे होटों का फल हम होटों से उसे इस्तूती देते हैं हम होटों से उसे धनेवाद देते हैं हम होटों से उसका आदर करते हैं उसका मान करते हैं उसका सम्मान करते हैं तो इस बलिदान को हमें लगातार चलाना है इस बलिदान को हमें लगातार चलाना है और ये महतपूर है प्रियों कि हम जब अपने मूँ खोलें तो उससे इस्तूती निकलें उससे धनेवाद निकलें उससे महिमा की बात निकलें उससे आदर की और सम्मान की बात निकलें बहुत से लोग इसी होट से लोगों को श्राब देते हैं गंदी गालिया बकते हैं गंदी बाते करते हैं इसलिए यह जरूरी है कि हम शारीक रूप से बलिदान चड़ाएं और अपने होटों को पवित्र पाक और साफ करें हम क्या बोलते हैं? क्या हम बुराई के फाप में फस गए हैं? क्योंकि परमेश्य के वचन बताता है यह वा बुराई करने वालों से विमुख रहता है इसलिए जरूरी है जब हम अपने मोटों को खोलें तो हम सूति करें, धन्यवाद करें और परमेश्य के नाम की महिमा करें यदि हमारे पास में दूसरों के विशे में बात करने के लिए हो तो उनके लिए अच्छी बाते बोलें क्योंकि इस जुबान में, इस जिब में हमारे मुँ में जीवन अम्रित्य दोनों बसते हैं यदि हम लोग की बुराई करते हैं यदि हम लोगों के लिए बुरा बोलते हैं, तो जान रखिये, हमारे न्याय के दिन में न्याय होगा, और हमारी बाते जो हमने कहीं हैं दूसरों के विशे में, जो हम कारे कर रहे हैं सारी कृप से दूसरों के विशे में, वे सब के सब वहाँ पर न्याय के दिन में लिखे मे गिने चाहेंगे इसी का ही इब्राणी तेरा अध्याय उसके 16 पद में इस प्रकार से लिखा हुआ है पर भलाई करना और उदारता ना भूलो क्योंकि परमेश्वर ऐसे बलीदानों से प्रसंद होता है मेरे प्रियो हमारा जो लक्श है वो लक्श यह है कि परमेश्वर हम से प्रसंद हो हमारे खारियों से हमारी बातों से हमारे जीवन से यदि आप कहते हैं मैं विश्वासी हूँ यदि आप कहते हैं मैं पमेश्वर का अन्याई हूँ और यदि आप कहते हैं मैं कलीसिया जाने वाला एक अगवा हूँ या कलीसिया में पाया जाने वाला एक सिश्य हूँ आप कोई भी क्यों नहों यदि आप बच्छाई हुए हैं तो ये जरूरी हो जाता है कि आप परमेश्वर को ये बलिदान चढ़ाएं वो है भलाई करना और उधारता क्योंकि परमेश्वर ऐसे बलिदान से प्रसंद होता है प्रियों हमारा लक्ष तो परमेश्वर को प्रसंद करना है हमार इस जीवन का उदेश यह है कि हम उसे प्रसंद करें और प्रसंद करना हम जानते हैं विश्वास बिना उसे प्रसंद करना अन होना है इबरान इससे 11.6 में लिखा हुआ है पर तो हम इस बात को भी जानने परियों कि हम उदारता और भलाई करने से भी परमेश्य यहवा को इस बलिदान को चड़ाने के दौर भी परमेश्य यहवा को प्रसंद कर सकते हैं हम जो है अच्छे काम करें जब हम अच्छे काम करते हैं तो परमेश्य प्रसंद होता है क्योंकि यह बलिदान उसे ही चड़ाया जा रहा है भजन सहिता उसका 69 अध्याय और 30 पद मैं गीत गाका कर तेरे नाम की स्तूति करूँगा और धन्यवाद करता हुआ तेरी बड़ाई करता रहुँगा जानिये प्रियों कि परमेश्य नकेवल हम से सारिक बलिदान को चाहता है परंतु साथ ही साथ वह आत्मिक बलिदान को भी चाहता है कि हम जो है आत्मिक बलिदान दें आत्मिक बलिदान चढ़ाएं नकेवल वह चाहता है कि हम जो है शारिक बलिदान में कि हम अपने शरीरों को जीवता पवित्र भावता हुआ करके कि उसे चड़ाएं ना कि वह चाता है कि हम अपने होटों को खोल करके उसकी स्तूति करें उसका धनेवाद करें उसका सम्मान करें उसका आदर करें ना कि वह चाता है कि हम उदारता और भलाई के द्वारा जो है बलिदान को चड़ाएं और परमेश्य को परसन करें पर तो तो चाहता है कि हम आत्मिक रूप से भी ओ बलिदान चल्हा करके उसका सम्मान करें, उसका आदर करें, उसकी स्तूति करें क्योंकि आत्मिक बलिदान बहुत महत्पूर्ण है और इसलिए भजन का लिखने वाला दाउद इस बात को कहता है मैं गीत काकर तेरे नाम की स्तूति करूंगा और धनेवाद करता हूँ तेरी बढ़ाई करूंगा मैंने अपने वचन के शुरुवात में कहा कि जब हम स्तूति करते हैं, जब हम धनेवाद करते हैं, जब हम उसका आदर करते हैं जब हम उसकी अरादना करते हैं तो हम उसके लिए एक वातावरन को बनाते हैं एक सीहासन को बनाते हैं जिसमें आंकर के वाव विराजमान होता है और हमारी स्थुतियों को हमारी अरादनाओं को हमारे धन्यवाद के शब्दों को स्विकार करता है और इसलिए महत्पूर्ण हो जाता है कि हम गीत गा करके उसके भजन गाएं आप में से बहुत से लोग हैं जो गीतों की संरचना करते हैं गीतों को लिखते हैं आप में से बहुत लोग हैं जिनके गले बहुत अच्छे हैं आवाजे बहुत अच्छी हैं. आप उसकी महिमने के लिए गीत गाते हैं. उसकी स्तूती करते हैं. उसकी बढ़ाई करते हैं. उसकी प्रशंसा करते हैं. बहुत अच्छी बाछ है! क्योंकि दाउद भी बिल्कुल इस प्रकार से कह रहा है. और हमारे हमारे करतव यह है कि हम इस बलिदान को चड़ा करके उसके नाम की महिमा करें हमारे गीतों में धन्यवाद जुड़े हुए जरूरी है हमारे गीतों में उसकी महांता का बखान होना जरूरी है हमारे गीतों में उसके बलिदान को दिखाना जरूरी है हमारे गीतों में जो प्रियों उसके नाम को आदर होना जरूरी है मेरे प्रियों यह बलिदान उन जानवरों के बलिदान से जिसे हम पुरान नियम में पड़ते हैं कही उत्तम बलिदान है और परमेश्वर इसी बलिदान को आज की दौर में, आज की समय में चाहता है कि हम उसके घीदगाएं, उसको महिमा दें पजन से तब पचास अध्याय और उसका तेज पर इस प्रिकार से कहता है धन्यवाद के बलिदान का चड़ाने वाला परमेश्वर की महिमा करता है और जो अपना चरितर उत्तम रखता है उसको मैं परमेश्वर का किया हुआ उत्दार दिखाऊंगा यहाँ पर वच्छन कहरा है धन्यवाद का बलिदान चड़ाने वाला परमेश्वर की महिमा करता है मेरे प्रियों हमारी प्रस्ती बहुत विप्रित हो सकती है कई बार ऐसा हो सकता है कि हम अपने मूँ को भी ना खूल पाएं कि हम उसकी बात दे कहें परन तु ध्यान रखिए यह आत्मिक बलिदान परमेश्वर मांग कर रहा है अप्शनल नहीं है अगर कर सकते तो करो ऐसा नहीं है पर यह मांग कर रहा है परमेश्वर चाहा है क्योंकि वह ऐसा पमेश्वर है हमारे दुखित समय में हमारे सबसे ऐसे दोर में जब हम सबसे अपने आपको नीचा महसूस कर रहे हैं गीरा हुआ महसूस कर रहे हैं कि हम पटक दिये गए हैं गहराई में और हमें छोड़ दिया गया है हम अपने अकेले पन में हैं ऐसे समय में भी हमारे पास एक ऐसा महायाजग है जो हमारे दुखों के साथ में ओ दुखी होता है हम दोग निकाल के पढ़ेंगे ये ब्राणीयो कि पत्री उसका चौंत धियाय और उसका पंदरह पर क्योंकि हमारा ऐसा माहया जक नहीं जो हमारे निर्बलताओं में हमारे साथ दुखी नहीं हो सके वरन वह सब बातों में हमारी नहीं परखा तो गया तो भी निस्पाप निकला हमारे पास एक ऐसा महायाजक है अर्थात ये श्यमसी जो हमारे निर्बलताओं में हमारे साथ दुखी होता है हमें छोड़ चाग नहीं देता है तुम जानो तुम्हारा काम जाने बन्तुवा ऐसा महायाजक है जो हमारे साथ दुखी होता है मेरे प्रियों इसलिए जरूरी है कि हम जो है उसकी महिमा कर सकते हैं धन्यवाद के साथ में हम उसकी महिमा कर सकते हैं अच्छे चरित्र के साथ में क्योंकि जिसके पास में ये बापते हैं उसे पमेश अपने केवे उधार का दर्शन दिखाएगा लुकर अचिसु सुमाचार उसके दूसरे अध्याय और तीस पद में लिखा हुआ है मेरी आखों ने तेरे उध्धार को देख लिया है क्योंकि मेरी आखों ने तेरे उध्धार को देख लिया है यहां पर परमेश्वर अपने किये वे उध्धार को दिखाना चाहता है परन् को जो अपने चरित्र के दोरा परमेश्वर परमेश्वर को भाउता हुआ बलिदान चड़ाते हैं उनको ही परमेश्वर अपने केवे उद्धार का दर्शन दिखाएगा पहला पत्रस उसका दूसरा द्याय उसके पांच पद में बहुत अच्छे से लिखा हुआ है एक आत्म बलिदान भी हम उसे चड़ाएं तुम भी आप जीवते पत्रों की नाई आत्मिक घर बनते जाते हो जिससे याज़कों का पवित्र समाज बनकर ऐसे आत्मिक बलिदान चड़ाओ जो येश्व मसी के द्वारा परमेश्वर को ग्रहन योग्य हो येस तुम भी आप जीवते पत्रों की नाई आत्मिक घर बनते जाते हो इसी लिए याज़कों का पवित्र समाज बनकर आत्मिक बलिदान चड़ाओ मिर्प्रियों आप और मैं याज़कों का पवित्र समाज बनकर के घर बनकर के उस परमेश्वर के लिए जीवत घर बन जाते हैं और हमें आत्मिक बल अधर आत्मिक समाज जो परमेश्व को ग्राणियों गया है इसलिए स्तूति रुपी और राधना और महिमा के बलिदान को चड़ाना जरूरी है पर उसका तेरा अध्या उसके बाइस पद में इस प्रकार से लिखा हुआ है फिर उसे अलग करके दाउद को उनका राजा बनाय जिसके विशे में उसने गवाई दी कि मुझे एक मनुष्य ये शिक्या पुत्र मेरे मन के अनुसार मिल गया है जब आप और मैं उस आत्मिक बलिदान को चड़ाना शुरू करते हैं तो परमेश्वर नकेवल दाउद के लिए परन तो हमारे लिए भी इस गवाही को देता ह है कि मुझे एक अनुष्य मिल गया है एक बेटा मिल गया है एक बेटी मिल गई है उस शहर में एक बेटा मिल गया है इस शहर में एक बेटी मिल गई है उस कॉलोनी में एक बेटा मिल गया इस कॉलोनी में एक बेटी मिल गई है जो मेरे मन के नुसार है हाललुया हाललुया आ आत्मिक बलिदान बहुत महत्र पूर्ण है मरे प्रियो कई बहुत आसान होता है कि अपने हाथों को उठा ले अपने मूग को खोल ले पर बहुत सी बार आत्मिक रूप से बलिदान चड़हना मुश्किल हो जाता है इसलिए जरूरी है कि खाप और मैं आत्मिक रूप से भी उसे स्तूती के बलिधान चड़ाएं स्तूती का बलिधान हम शारी करूप से हमें चड़ाना जरूरी है और आत्मिक रूप से भी चड़ाना जरूरी है सुती का बलिदान हम उसकी ओ सुती करते वे और राद ना करते उसका धनेवाद करते वे चड़ाते हैं सुती का बलिदान हम जो आत्मिक बलिदान है उसे हम जो है ओ उसको महिमा देते वे चड़ाते हैं और सुति का बलिदान, हम उसे आत्मिक घर, आत्मिक समाज बनते वे भी चड़ाते हैं, जो परमेशो को ग्रहन योग्य है, और इसलिए जरूरी है, जब परमेशो खोच कर रहा है, परमेशो आराद को की खोच कर रहा है, सच्चे आराधक, जो आत्मा और सच्चाय से उसकी आ आराद ना करते हैं, मेरे प्रियों, इसलिए जरूरी है, एक सच्चे आराधक में जो है, वो इस्तुति का बलिदान, शारिक बलिदान होना जरूरी है, और जो है, इस्तुति के बलिदान में एक आत्मिक बलिदान, चलहाना उसे जरूरी है, लुकर अजिस सुमाज चार, उ मेरे पास से हटा ले तो भी मेरी नहीं परंतु तेरी इच्छा पूरी हो मेरे प्रियों आत्मिक बलिदान में जरूरी है कि हम हर एक बात में प्रभू परमेश्वर को आगे रखें उसकी इच्छाओं को आगे रखें बहुत सी बार हमें ऐसा लगता है कि मेरी इच्छा पूरी हो जाती है अगर ऐसा होता तो कितना अच्छा होता जैसा मैं विचार कर रहा हूँ ऐसा होता तो कितना अच्छा होता जैसा मैं योजनब बना रहा हूँ ऐसा हो जाए तो कितना अच्छा होता पर जो आप जान रखि कि इजहाक का ब्रज्दान चड़ाएँ तो अब्रहाम उसके लिए तियार हो जाता है एक ही बेटा年前 की आई humour में आ वह तियार जाता क्योंकि वह जानता था मांगने वाला कौन है ब्रज्दान चाहने वाला कौन है जो एक बेटा दे सकता है वो कई और बेटे भी दे सकता है जिसने एक बेटे को दिया है उसने वादा किया है कि मेरे वंश को वो अकास के तारगन और रेद के कणों किनाई बढ़ाएगा ऐसा परमेश हमारा है इसलिए जब हम स्तूति और अराद न करते हैं तो हमें याद रखना है कि हमें जो है वो स्तूति का बलिदान चड़ाना ज़रूरी है और इस स्तूति के बलिदान में ये दो मांगे पमेश्वा हम से रखता है एक है शारिक बलिदान और दूसरा है आत्मिक बलिदान और मेरे प्रियों मैं चानता हूँ हम सब इन शारिक और आत्मिक बलिदानों को चढ़ाने के योगें और काबिल हैं क्योंकि लिखा हुआ हम लोग ने पढ़ा पहला पत्रस उसका दूसरा द्या और उसके पांच पत्र में हम लोग ने पढ़ा था अभी अभी कि क्या है पमेश्व चाहता है तुम भी आप जीव थे पत्रों कि नाए आत्मिक घर पामेश्व चाहता है हम आत्मिक घर बंजाए हम पवित्र समाज बंजाए में जो इश मसीय के दोर आप पमेश्य को ग्राण योगिय हो, हम ऐसा बलजान चप़एं, हम ऐसा बलजान चप़एं, तो जब आप मूग खोलें, पमेश्य के इस्थूतिय और राध न करें, आप जो है आत्मिक बलजान चढ़एं, धन्यवाद के साथ में, महिमा दिते जाएं, आई अपने सरों को जुकाएं, हम प्रात ना करें पामेश उपीता हम चाहते हैं, तेरा अनुग्रा हम में से प्रते को मिलने पाए प्रभू जी तु चाहता है, सब बातों में, हम सब खुदा अमबाप प्रभू जी हर एक परस्ति में, तुझे इस्तूति चढ़ाते रहें, तुझे इस्तूति का बलिदान चढ़ाते रहें और तु हम से मांग करता है, कि हम स्तूति के शारिक बलिदान को चढ़ाएं तो हमसे मांग करता है कि हम स्तूति के आत्मिक बलिदानों को भी चड़ाने पाएं सब बातों में सब प्रकार से प्रभू जी हर एक प्रस्थिती में कुदान बाप क्योंकि तू ऐसा परमेश्वर है जब हम अपने अच्छे समय में होते हैं तब भी तू परमेश्वर है और जब हम अपने बुरे समय में होते हैं तब भी तू परमेश्वर है तो ना बदलने वाला परमेश्वर है तो युगान यूग एक से रहने वाला परमेश्वर पभूजी और हम इस बात करें तरह धन्यवाद करते हैं हम चाहते हैं पिता पमेश्वर, ना किवल हम अपने शरीर को खुदाम बाप जीवता और पवित्र अभावता हुआ करके तुझे चढ़ाएं, ना किवल हम अपने पवित्र हांतों को उठा करके तरी स्थूति करें, ना किवल प्रभुजी हम अपने होटों से ओ तरह धनेवा से भाद, तरह मॉहमा, और कुदाम बाप लबाप पर मेश्वर तेरे यादर का बखान करें, महांता का बखान करें पर हम साथ ही साथ चाहते हैं पिता पमेश्वर, चाहते हैं रूप सिरू ऐूर, दो तुझे तुझे महमा। सके पिताप मेशव परभुजी खुदामबाप आत्मी की रूप से भी हम बल्दान चढ़ाने पाए और हम पिताप मेशव ओ पवित्रगर बन्चाएं याजको का समाज बन्चाएं और पिताप मेश्वर ओ तुझे एक बलिदान चढ़ाने पाएं साहता कर साहता कर प्रभुजी हम चाहते हैं कि तू हमारे जीवनों से प्रसंद हो प्रभुजी जब हम दूसरों की साहता करें तू लोग हमारे जीवनों से प्रसंद हो प्रभुजी हम सारा आदर गौरों और महिमत तुझे देते हैं इस समय में पिता पामेश्व अण्टी प्रेमलता के लिए प्रात्ना करते हैं खुदाम बाप अपने चंगाई बरे हाथ को बढ़ाए बहन को चुई चुई ये खुदाम बाप बुजी और पूर रूप से खुदाम बाप चंगाई दीचिये येश्यू नासरी के नाम से हम कहते हैं उनकी पूर्ण चंगाई होने पाए और भी हमारी कलिस्या में जो लोग बिमार हैं हम सब ही के लिए प्रात्ना करते हैं पिताप अमेश्व वे आपके इस पर्श को प्रात्ना करने पाएं अपने चंगाई बरे हाथ को बढ़ाये खुदान बाप क्योंकि तरह वच्छन करता है तेरे कोड़े खाये जाने के दौरा हमने चंगाई को प्रात्त की है येश्यू के नाम से उस चंगाई को बोलते हैं प्रभुजी जो बिजनस करने वाले उनके बिजनस पर आशीश का हाथ रख खुदान बाप जो नौकुरिया करने वाले उनके नौकुरिया पर अपने आशीश का हाथ रख इस महामारी के समय में हर एक लोग खुदान बाप प्रभुजी अपनी सुरक्षा दे खुदान बा प्रभी शमसी का नुगरव पवित्रा आत्मा की शान्ति और सभागता हमें से प्रतिक के साथ दुबारा मिलने तक बनी रहा है और सभी कहें आमीन आमीन जय है मसी कि आप हमारे इस चैनल को लाइक कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं और दूसरों के साथ भी बाठ के ताकि वे भी लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसे आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं यदि आप आर्थिक रूप से हमारी मदद करना चाहते हैं तो आप जरूर जो है यहां पर bank account का detail दिया हुआ है, इस पते पर इस account पर आप अपने सहीयोग को भेज सकते हैं, यदि आप और अधिक जानकारी को प्राप्त करना चाहते हैं, तो हमारा website यहां दिया गया है, आप इस website पर जा करके, हमारे बारे में और अधिक जानकारी को प्राप्त कर सकते करें तो आप जरूर जो है हमारे प्रेट आवर के सिंस नंबर पर संपक्त करें हम आप लोगों के लिए प्रात्ना करेंगे और आशा और इश्वास करते हैं कि परमेश्व अपनी चंगाई अपने सामर्त के काम को आपकी जीवन में दिखाएगा प्रभू आप सब को आशिश दे